हेलो मेरी प्यारी जनता, स्वागत करता हूं मैं आपका 2D animation course by mobile class six के अंदर। तो इस क्लास के अंदर हम जानेंगे कुछ Special Character को इंपोर्ट करवाना कि एनिमल्स वगैरह इसमें आपने देखा होगा ऑप्शन नहीं होगा, या फिर कुछ और करेक्टर किंग वगैरह हो गया, उनके करेक्टर आप लाना चाहते हो इसके अंदर, वो कैसे ऐड करोगे, एनिमल्स कैसे ऐड करोगे। एनिमल्स के एक्शन भी अलग होंगे, वो दहाड़ते हैं, छलांग लगाते हैं, इंसान तो ये सब नहीं करता, उनकी एक्टिविटीज़ अलग होती है। तो यहाँ पर उनकी एक्टिविटीज़ के लिए उन्हीं की एक्शंस काम करेंगे यहाँ पर, तो वो कैसे हम इंपोर्ट करवाएंगे और उनका कैसे यूज लेंगे अपनी कहानी में, थोड़ा सा सीन भी बनाकर सीख लेंगे ना साथ साथ के अंदर, थोड़ी और प्रैक्टिस हो जाएगी। बाकी आप अपनी क्रिएटिविटी दिखाकर आप मुझे इंस्टाग्राम पर शेयर कीजिए, आप मुझे वहाँ पर बताइए कि आपने ये रिकॉर्ड किया है, आपने इस तरह का सीन बनाया है, ताकि मुझे पता चले कि आप कितना इंटरेस्ट ले रहे हो इसको सीखने के अंदर। और हाँ, सर्टिफिकेट वाली बात याद रखिएगा। ओके, ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं और स्टार्ट करते हैं। मेरे पास एप्लीकेशन पहले से ही ओपन है और लास्ट सीन हमने यहीं पे खत्म किया था। अब इसमें क्या करते हैं, Special Characters को लाते हैं। तो सबसे पहले मैं ना एक बार बैकग्राउंड को चेंज कर लेता हूँ। बैकग्राउंड को मैं थोड़ा सा क्या कर लेता हूँ, जंगल टाइप ले लेता हूँ। ओके, शेर लाना ना, ये विलेज वाला ले लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या ले लेता हूँ, ये किसान का ले लेता हूँ, इसको सॉरी ऐड आ गया। ओके, तो बेसिकली मैं एक करेक्टर को यहाँ से हटा देता हूँ। तो मैं जो है सेठ जी को यहाँ से गायब करते हैं, सेठ जी बहुत रह लिए। अब क्या करते हैं, कुछ Special Character में नीचे देखिए एसपी लिखा हुआ है, आप देखोगे, और आप अभी तक ये भी सोच रहे होंगे ये वाला ऑप्शन हमको बताया नहीं। मैंने कहा था ना थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिए, सारी चीज़ें बताऊंगा। एसपी पर जैसे आप क्लिक करोगे, यहाँ पर देखोगे आपको करेक्टर का नेम और करेक्टर के कोड यहाँ पर डालने होंगे, तो वो करेक्टर इंपोर्ट हो जाएगा। उसके लिए आपको नीचे गेट करेक्टर पर क्लिक करना है। इसकी इनकी वेबसाइट पर करेक्टर बनाए हुए हैं, वही हम इंपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर गेट करेक्टर पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो ये हम इसकी वेबसाइट पर जो है रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे करेक्टर हैं, यहाँ पर जो है किम कोबरा टाइप का करेक्टर है, बाइक है, यहाँ पर यहाँ पर चिड़िया है, यहाँ पर दूसरे नंबर पर हम और देख लेते हैं और कौन कौन से करेक्टर है। ये देखिए ये बफेलो है, या फिर जो भी बहुत सारे करेक्टर है यहाँ पर, लोइन वगैरह। ये देखिए किंग भी है, इंडियन किंग है आपके पास, और भी बहुत सारे बंदर है। ओके, और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी, लोइन वगैरह मिल जाएगी। थोड़ा सा आप खुद एक्सप्लोर करके देखिएगा, नीचे जाओगे तब ऑप्शंस और भी सारे देख लीजिएगा आप। तो मैं अभी बफेलो इंसर्ट कर लेता हूँ और इस ऐड आएगा, क्लोज कर देते हैं इसको। और यहाँ पर नीचे आप देखोगे तो ये करेक्टर का नाम है बफेलो अंडरस्कोर इंडियन, ठीक है। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, इसके नेम को कॉपी करने के बाद में अपन चलते हैं अपने ऐप के अंदर और यहाँ पर करेक्टर का नेम मेंशन कर देते हैं, ठीक है। और करेक्टर का नेम मैंने मेंशन कर दिया, ठीक है। अब रह गया कौन सी चीज़ रह गई अपने पास, रह रही है कोड की रह रही है। की को भी क्या करते हैं, सिलेक्ट करते हैं, कॉपी करते हैं और यहाँ पर ला के, के इसको क्या कर देते हैं, पेस्ट कर देते हैं और इंपोर्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो आप देखोगे इंपोर्ट पर जैसे ही क्लिक करोगे ये थोड़ा सा टाइम लेगा और आपके करेक्टर को इंपोर्ट कर देगा। ओके, और देखिए पीछे बफेलो आ चुकी है, ओके पर क्लिक कर देता हूँ। थोड़ा सा और टाइम लेगा, लोडिंग ले रहा है क्योंकि एड आपको दिखाएगा ही दिखाएगा। देखिए ओके पर क्लिक करता हूँ, भैंस जी हमारे पास आ चुकी है। भैंस जी को मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ। छोटा करने के लिए प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और इसकी साइज़ को हटा देंगे। अब इसमें डिप्थ का एक इफेक्ट हो रहा है, इसे आप ट्राई करके देखोगे तो आपको इसके डिफरेंसेस पता चल जाएंगे, ठीक है। क्या होता है इससे, डिप्थ का मतलब क्या होता है बेसिकली। ओके एक मिनट, एक मिनट, मैंने डिप्थ को कम किया। इस एनिमल पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, ये अलग-अलग उसकी शेडो वगैरह या फिर उसकी जो है डिप्थ को और ज़्यादा क्रिएट करने के लिए, लाइक आप किसके ऊपर किस ऑब्जेक्ट को ले रहे हो, डिप्थ इफेक्ट हम जानते होंगे ना, उसी के बेस पर वो काम करता है। लेकिन वो चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पर, इसकी साइज़ इंपॉर्टेंट है। वहीं सिक्स मूव हमें मिल जाता है, फिर से डिफॉल्ट मूव मिलता है। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये है, किसी भी जो एक्शन है ना उसका नाम नहीं दिया हुआ। वहाँ पर सारे एक्शंस का नाम दिया हुआ था, जैसे एनिमी वन टू थ्री करके दिया हुआ, जैसे पहला में एनिमी वन डिफॉल्ट, एनिमी टू के अंदर ये चलना शुरू हो गई, एनिमी वन के अंदर ये नॉर्मल है और एनिमी थ्री के अंदर ये कुछ इस तरह से चलेगी, ये जो है आवाज दे रही है, है ना, टू के अंदर, और इस फर्स्ट के अंदर एनिमी टू रख देता हूँ, चलने के लिए रख देता हूँ, ठीक है। और थर्ड वाले में जो भी आप देना चाहो दे देना, मैं अभी के लिए इतना ही छोड़ रहा हूँ। बाकी आप सारे के सारे ट्राई करके देखिएगा। आपको ट्राई करना है कौन से जो है एनिमल एक्शन पर कौन सी चीजें होती है उनको लिख लेना है, क्योंकि हम उनको बड़े बड़े सीन्स बनाने हैं, ठीक है। और मैं यहाँ पर जो ये करेक्टर है इसको ओके कर देता हूँ, और ये वाला जो करेक्टर है इसको प्लस पर क्लिक करके इसको फ्लिप करवा देता हूँ, ठीक है। आइडियल सिचुएशन है, आइडियल सिचुएशन के बाद में क्या है, इसको टॉक की जगह मैं इसको क्या कराऊंगा, इसको रन करवाऊंगा, ठीक है, सॉरी वॉक करवाऊंगा। तो मैं वॉक पर क्लिक कर देता हूँ। आइडियल सिचुएशन में इसको वॉक ही रहने देते हैं, और हमारी जो बफेलो की आइडियल सिचुएशन थी को मैं क्या कर देता हूँ, एनिमी टू पर क्लिक कर देता हूँ, इसको रहने देता हूँ। और इसकी आइडियल सिचुएशन क्यों काम नहीं कर रही, क्या आइडियल सिचुएशन में मैं एनिमी वन रखता हूँ, एनिमी टू में ये क्या कर रही है, चल रही है। ओके, ये वाली सिचुएशन इसकी हो गई। ये क्या कर रहा है, मैं इसको ऐसे ऐसे ले जा सकता हूँ कि ये इसको लेकर जा रहा है, ठीक है। और इसके हाथ में एक प्रॉप दे देते हैं। प्रॉप के लिए मैं क्या देता हूँ, इस बार अपन ये जो करेक्टर था ये करेक्टर टू था, तो इसके बाद में हम इसमें नाइफ नहीं दे सकते, अपन क्या दे सकते हैं वो देखिए, हम्म, चपाती रोल भी नहीं दे सकते, टी जूस स्पून फोन और कस्टम, कस्टम भी दे सकते हो, कुछ भी दे सकते हो आप। फिलहाल के लिए मैं जो इसको नाइफ दे देता हूँ, ठीक है। मतलब हो सकता है ना कि भैंस को लेके जा रहा हो, इस तरह का कोई सीन में ये घास काटने के लिए ये नाइफ यूज कर रहा हूँ। आप गूगल से डाउनलोड करके भी यूज कर सकते हो, ठीक है। आगे वाले वीडियोज में हम जानेंगे गूगल से आप कैसे डाउनलोड करके इंपोर्ट कर सकते हो। बाकी है ही बहुत आसान चीज़, ओके। और अब हम दोनों को साथ साथ टॉक वॉक करवाते हैं, ठीक है। हाँ, जैसे गांव से दोनों जा रहे हो, ठीक है। तो मैंने दूसरा भैंस का सीन में क्या रखा था, चलिए एक बार इसको animation देते हैं, ठीक है। पहला animation मैं इसको देता हूँ, हल्का सा चलाते हैं, प्लस पर क्लिक करते हैं, हल्का सा हम जो है भैंस जी को भी मूव करवा देते हैं, ठीक है। फिर हल्का सा चलाते हैं, इसको मूव करवाते हैं, फिर भैंस जी को मूव करवाते हैं, इसको मूव करवाते हैं, फिर थोड़ा सा भैंस को मूव करवाते हैं, फिर इसको मूव करवाते हैं, फिर थोड़ा सा भैंस जी को मूव करवाते हैं, फिर इसको मूव करवाते हैं, फिर भैंस जी को मूव करवाते हैं, सॉरी भैंस जी का नंबर था। ओके, तो इसको प्ले करके देखते हैं। ओके, ये कुछ इस तरह से चल रहा। अब हमारे जो भैंस तो है वो आपको चलती हुई दिखाई दे रही होगी, लेकिन ये जो है सीधा आ रहा है क्योंकि इसके अंदर जो आइडल सिचुएशन है मैं उसको वॉक, आइडल सिचुएशन को मेरे को वॉक देना चाहिए था, ठीक है। मैं इसको वॉक दे देता हूँ, आइडल को वॉक दे देता हूँ ताकि थोड़ा सा ठीक लगे। आप और अच्छे से कर सकते हो, जितना अच्छा एनिमेट करोगे। देखो अब देखो ये बिल्कुल आपको चलता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। आप यहाँ नहीं रोकने की बजाय जल्दी जल्दी चलोगे तो ये चलते हुए आपको दिखाई देंगे। मैं आपको प्रैक्टिस करके बता रहा हूँ, आप और अच्छे से इस चीज़ को कीजिएगा, ठीक है। आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब यहाँ पर आने के बाद मैं एक और दे देता हूँ भैंस पर जो है डबल टैप करेंगे तो ये यहाँ से कुछ इस तरह से आवाज़ करेगी। तो इस सीन को क्या करते हैं, हम रिकॉर्ड पर क्लिक कर देते हैं और ये कुछ इस तरह से चलते हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं, जितना चलते हैं चलने देते हैं और कुछ आराम से चल रहे हैं दोनों के दोनों मज़े में। यहाँ पर आके रुक जाते हैं। भैंस पर जो है मैं टैप कराता हूँ तो ये कुछ इस तरह से जो है आवाज़ निकाल रही है, ठीक है। और ये आवाज़ हम साउंड इफेक्ट से देंगे, ठीक है। अभी इस तरह से आप लोयन की भी दे सकते हो, जिसे मैं बफेलो की दिलवा रहा हूँ वैसे, ठीक है। और क्रोमाटोन्स पर क्लिक करके फिर से अपने नॉर्मल सिचुएशन में आ जाएंगे। ओके पर मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और इस तरह से एनिमल आप दे सकते हो। इस तरह से आप लोयन भी ला सकते हो और भी बहुत सारे करेक्टर वहाँ पर जो अवेलेबल है वो ला सकते हो और ये अपडेट करते रहते हैं ना। ओके गाइज, तो ये वाला काम अपन ने कर दिया है ना। उसके बाद में देखिए ये जो सारी की सारी चीज़ें थी मैंने बता दी। पिछले वाले जो नई चीज़ें बता रहा हूँ उनके चक्कर में पिछले वाले रूल्स फॉलो करना मत भूल जाइएगा। animation देते समय आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, रिकॉर्डिंग के टाइम किन चीज़ों का ध्यान रखना है, आपको इसके एक्सटर्नल रिकॉर्ड को यूज़ करना है, स्क्रीन रिकॉर्डर को यूज़ करना है, आपको इसके खुद के रिकॉर्डर को यूज़ नहीं करना है, उन सभी बातों का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर मैंने स्पेशल करेक्टर ऐड करना आपको बता दिया है। स्पेशल करेक्टर के बाद में हम नॉर्मल करेक्टर जब ऐड करेंगे तो वो यहाँ पर क्लिक करके ही करेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे और वहाँ से कोड वगैरह आपको कॉपी करना है और आप करेक्टर ऐड कर लोगे। ओके, क्लास में सीखेंगे कि ये जो भैंस ने जो आवाज़ दी तो उसका साउंड इफेक्ट कैसे लाएंगे, कहाँ से लाएंगे, कॉपीराइट फ्री कहाँ मिलेगा, क्या-क्या ऑप्शंस हैं हमारे पास कॉपीराइट फ्री लेने के, उसके साथ साथ अब इनकी एडिटिंग कैसे करेंगे, इनको पूरे सीन को कैसे बनाएंगे और फिर धीरे धीरे जैसे अपने पास सीन तैयार हो जाएंगे फिर कंप्लीट स्टोरी बनाएंगे, ठीक है। इस तरह से आपको कंप्लीट स्टोरी बनानी है। समझ में आ रहा होगा आपको धीरे धीरे, जैसे सारी क्लासें लोगे आपको सब कुछ समझ में आएगा, आ जाएगा। लेकिन अभी तक आपको कोई भी डाउट हो तो हम डाउट सेशंस रख लेंगे, आप कमेंट कर दीजिए अपने डाउट्स को, जितने भी आपके पास डाउट हो। और अगर आप चाहते हो मैं लाइव क्लास आपके लूँ तो जूम मीटिंग पर अपन वो भी रख देंगे। ओके, लेकिन इसके लिए सबसे पहले आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, पहले आप अपने डाउट वहाँ पुट कीजिए, हो सकता है मैं वीडियो के थ्रू ही आपका सॉल्व करवा दूँ। ओके, तो बस आज की क्लास के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगली क्लास के अंदर। तब तक के लिए इस कोर्स से रिलेटेड आपको कोई भी शिकायत या क्यूरी हो तो मिल जाऊंगा मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी, वरना थोड़ा सा इंतजार कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में।